हे फ्रेंड्स, देखिए आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आशीष कचोलिया जी के बारे में। आशीष कचोलिया जी एक ऐसे इन्वेस्टर्स हैं जो हमारे शेयर मार्केट में बहुत सफल इन्वेस्टर माने जाते हैं। 800 करोड़ रुपए तक इन्होंने शेयर मार्केट से कमाए हैं। और देखिए ये जो हैं ज़्यादातर छोटी कंपनियों पर ही दाव लगाते हैं। तो कल भी इन्होंने एक छोटी सी कंपनी को ख़रीदा है जिसमें कि अपना लगभग दो से ढाई परसेंट का स्टेक इन्होंने ख़रीदा है। तो देखेंगे उस कंपनी के बारे में क्या काम काज करती है कंपनी, क्या फंडामेंटल्स हैं कंपनी के। और देखिए अगर आप ज़्यादा कुछ नहीं करना चाहते तो अगर जो पोर्टफोलियो इनका है उस पर भी आप इन्वेस्ट करते हैं तो भी अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं क्या कंपनी है। लेकिन उससे पहले यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहती हैं। तो देखिए यहाँ आप देख सकते हैं कंपनी सिर्फ 1835 करोड़ की कंपनी है। एक सौ अड़सठ का करंट प्राइस चल रहा है, 202 हाई गया था, 117 लो, मतलब बीचों बीच मिल रही है अपने हाई और लो के। इक्यावन की बुक वैल्यू है, अच्छी है। पी सस्ता है 18 का, उनतीस दशमलव पाँच की आर ओ सी और आर ओ ई है 21% की, फेस वैल्यू 10% की है। इस कंपनी के बारे में और भी जानेंगे, लेकिन उससे पहले एक ज़रूरी अपडेट मैं आपको देना चाहता हूँ, क्योंकि देखिए हम सभी इन्वेस्टर्स हैं और सभी हम इन्वेस्ट करते हैं पैसे को क्योंकि हमें उस पर इंटरेस्ट चाहिए होता है, हमें अच्छे रिटर्न चाहिए होते हैं, तो हम इन्वेस्ट करते हैं। तो ऐसे ही देखिए आपने सुना होगा भारत पे के बारे में, जो कि सेबी रजिस्टर्ड है और ये है, इसने लॉन्च किया है 12% क्लब। अगर आप इसको ज्वाइन करते हैं तो इसमें अगर जो भी आप पैसे लगाएंगे उसका 12% आपको रिटर्न मिलता रहेगा, जो कि सेफ होगा, सिक्योर होगा। तो अच्छा है, 12% काफ़ी सही होता है। सा-, साथ ही साथ आप जो इससे इनकम करेंगे, जो इंटरेस्ट आपको मिलेगा, उस पर आपको कोई टीडीएस वगैरह या कोई चार्ज एक्स्ट्रा नहीं देना होगा। और देखिए यहाँ एक बहुत अच्छी बात ये भी है कि आप अगर ब्याज पर पैसा लेना चाहते हैं, आप लोन लेना चाहते हैं, तो लोन भी यहाँ आपको मिल जाता है, वो भी मिलता है 12% पे ही। पर डे इसकी अर्निंग आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाती है सीधे, और आपका जो मूल है वो बना रहता है। कोई मार्जिन इसमें आपने नहीं देना है। जब चाहें आप इसमें पैसा डाल सकते हैं, जब चाहें आप विड्रॉल कर सकते हैं। तो इसमें अगर आप अकाउंट खोलना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप इसमें अकाउंट खोल सकते हैं। और ये देखिए कोई पेड प्रमोशन नहीं है, ये मुझे पर्सनली अच्छा लगा तभी मैं आपको बता रहा हूँ। ऐसा कोई भी मैंने पेड प्रमोशन के लिए इससे पैसा नहीं लिया है। तो करना ना करना आपके ऊपर बात है, कर सकते हैं करना चाहते हैं तो। देखिए अब देख लेते हैं कंपनी के कुछ कॉन्ज और प्रोज। तो कॉन्ज में अगर देखें तो कुछ भी नहीं है, लेकिन प्रोज देखिए ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री कंपनी है, साढ़े सैंतीस परसेंट का पाँच साल से प्रॉफिट ग्रोथ बनाई हुई है इसने, और हेल्दी डिविडेंड भी कंपनी देती है। इसने 24% का एक हेल्दी डिविडेंड पे आउट बना रखा है, बहुत शानदार होता है। जो बात करें देखिए सेल्स की कंपनी की, तो जो कभी 245 करोड़ की हुआ करती थी, पाँच सौ इक्यानवे करोड़ हो गई है। और अगर इसके हम प्रॉफिट देखें तो कंपनी प्रॉफिट भी अच्छे कर रही है, 18 करोड़ के 16 करोड़ के प्रॉफिट कंपनी करती थी और अब कर रही है 106 करोड़, 103 करोड़। तो बहुत शानदार प्रॉफिट भी कंपनी हमें करते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम इसकी सेल्स ग्रोथ देखें देखिए तो 17% से बढ़ी है, और प्रॉफिट ग्रोथ है ये बढ़ी है हमारा पाँच सालों में 38% से, अभी भी 27% से बढ़ रही है। और सी ए जी आर देखिए 60% और 77% का बहुत शानदार सी ए जी आर है। इस बार थोड़ा नेगेटिव रहा है शेयर, लेकिन अच्छा है। और देखिए छोटी सी कंपनी होने के बावजूद सबसे बड़ी बात है इसमें रिजर्व देखिए 536 करोड़ के रिजर्व हैं और कर्जा ना के बराबर सिर्फ 11% का है, तो कर्जा भी बहुत बड़ा नहीं है। और इसका अगर हम लास्ट में देखें, देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो जो प्रमोटर्स हैं उनके पास है इसका 66% और पब्लिक के पास है सिर्फ 33%। तो पब्लिक के पास बहुत ज़्यादा नहीं है। अच्छा शेयर होल्डिंग पैटर्न हमें देखने को मिलता है कंपनी का। स्टॉक का नाम है गोल्डन इंटरनेशनल लिमिटेड और एक सौ उनहत्तर रुपये पे अभी ट्रेड कर रहा है। ये कंपनी देखिए हमें ज्वेलरी में काम करते हुए दिखाई देती है और ये ज्वेलरी जो है सिर्फ इंडिया में नहीं बल्कि ये ग्लोबली भी एक्सपोर्ट करती है। नेचुरल डायमंड भी ये बना, जो नेचुरल डायमंड होते हैं उससे भी ज्वेलरी बनाती है और लैब में भी ये डायमंड बनाती है कंपनी। तो बहुत शानदार इसका बिजनेस मॉडल हमें दिखता है। और देखिए कहाँ कहाँ ये है, UK, USA, Russia, Dubai, China, Hong Kong, Australia, तो कुछ बड़ी कंट्रीज हैं ये जिनमें कि इसका कामकाज चल रहा है कंपनी का। कंपनी ने कुछ एक्विजिशन भी किए हैं, यहाँ आप देख सकते हैं बहुत से एक्विजिशन कंपनी ने करे हुए हैं अभी। तो इन फ्यूचर बहुत शानदार इसका हो सकता है। तभी देखिए ये जो हैं हमारे कचोलिया जी कोई आंखें मीच कर तो इन्वेस्ट करते नहीं हैं, बहुत बड़े इन्वेस्टर्स हैं। लेकिन फिर भी दोस्तों अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह ज़रूर ले लें या फिर खुद से एनालिसिस ज़रूर करें। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।